ओम शान्ति ओम शान्ति ओम शान्ति ओम शान्ति अब भी हमको दो साल पहले एक साध्वी मिली माउंट में आई तो हम कहते तपस्चा किया क्या तपस्चा किया में इतनी थंडी है तो क्या किया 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 एक क्या ख्लाका खाया स्नान कहा यह इतनी थंडी में बिना स्नान किया इसे बेटे रहे एक खना क्या घृए अब कि अधिरले कometry में इतनी थंडी ऊन्ति होती हमाले पर गुपा में बैठी I long iamook करके तौररा दिन ना सो ना और नहीं होती थी, खाना खाना चाहिए, आखे बंद करके, ओम की धुनी करते था, फिर मैंने का खाना खाया कौन खिलता था, लेकिन एक दिन भी दो साल में मैं भुकी नहीं रही, किस ने खाना खिलाया, बताओ, भगवान कहां से लेगा है, रोटी सब्जी कहां से लेगा है, उ उदर भक्ती में तो इदर तो कोई नहीं उदर तो जंगल में ऐसे थंडी है बहुत गुफा में कौन जा भी पहुंच भी नहीं सकते है इसे जगह पर तो सोच लो आप कौन खिला किस ने खिला कहती थी मैंने पूछा कि हम आखे बंद करके बैठते थे मन में खाने की इच्छा भी नहीं लेकिन जैसे पाव को गरम लगता था आखे खुली दो रोटी और सबजी पत्ते को लपेट कर लगा हूआ रखा है पाव को गरम लगता था गरम लगते खोल के आखे खोली देखा एक दिन भी दो सालों में भूकी नहीं रही अब आप सोचना कौन खिलाता था फिर मैं पूछ रहता स्नान कैसे के इतनी थंडी में तब तक कोई दूसरे गुस के कमरे में बात करने कि वो रहे गए उदर फिर तीसरा पूछा मैंने कि क्या आपको गुस्सा नहीं आता है क्या आपके मन में जब रात को सोते बुरे सपन नहीं आते है पुण्यात्मा बने साधना किया तपस्टा किया पुण्यात्मा बन गए तो उन्होंने जबसका जवाब ने दिया उन्होंने क्या कहा तब पता चला ये माता है कन्या नहीं कैते मेरे बेटे ने शरीर छोड़ा मैं कहीं थी तो मुझे कार से लेके गए जब मुरुत शरीर देखा तो भी मेरे आखों से आसू ने आये इतना ही हमने पुछा था क्या कभी कुरोध ने आता है या अंदर बुरे पाप भरावा वो मिट गया साधना किया आपने तो किसके लिए किया दवाई लिया किसके लिए बिमारी मिटाने के लिए बिमारी मिटी तो उसका जवाब ने दिया तो साधना किसको ग्यान योग ध्यान आप मंदिर में इतने सालों से पूजा पाट कर रहे हो क्यों कर रहे हो साधिय हो, बिमारी ठीक हो मकान बनाना, बिजनेस ठीक हो इसके लिए भगवान से कुछ नो कुछ तूल चीज़े मानते है और भगवान ने सपस्ट कहा हुआ है कि मेरे पास ये सब कुछ नहीं है ये आपके कर्मों का फ़ल है अच्छा कर्म करेंगे, तो अच्छा फल मिलेगा मैं सिर्फ पतित आत्मा को पावन करता हूँ क्योंकि वो परम आत्मा है आत्मा का डॉक्टर है आत्मा के अंदर बिमारी हो, उसको मिटाता है उसके शक्ति से पाप मिटता है शरीर की बिमारे मिटाना है दॉक्टर की दवाई चाहे है न गोलिया, दवाई, आपरेशन कुछ चाहे है न कि शरीर में बिमारी है तो दवाई से शरीर ठीक होगा दवाई भी कैसा उपर से नहीं आती है जमीन में बनती है जड़ी बुटियों का और किसी का जमीन में पांच तत्तों से शरीर बना हुआ है पांच तत्तों के अंदर जो दवाई बनती है उसी से शरीर को ठीक करें गएगा आत्मा अलग है तो आत्मा के अंदर पाप है तो उसको मिटाने के लिए परमात्मा की शक्ति चाहिए इसलिए देख लो कितने बड़े-बड़े सादू सन्यासी है देखो हमने देखा शंकराचारी बड़े-बड़े है अब भी किसी पत्रकारवाला ने उनको कुछ प्रश्न पूछा तो उन्हें थपड़ मार दिया उनको बितना गुसा इतना कुरोधी तो सादना क्यों करते है तब कहा विश्वा मितर ने तिर तपस्या किया गायन है तो तपस्या किस के लिए किया अगर ये पांच विकार नहीं मिटे तो तपस्या का फल क्या है अभी आप इदर आए क्यों आ रहे हो डॉक्टर के पास रोज जा रहे हो, दावाई लेते हो, अगर बिमारी ठीक नहीं हुई, तो डॉक्टर के पास जा के फाइदा क्या है? एक साल से दावाई ले रहे हो आप, अगर बिमारी नहीं गई, तो कोई कहेंगे ने मूरख है इनको पता हैं, दूसरे डॉक्टर के पास जाओ अगर ये डॉक्टर ठीक नहीं कर सकता दूसरे डॉक्टर के पास जाएंगे न तो यहाँ आने के बाद आपने घ्यान घ्यान सुना तो उसका result क्या है कम से कम एक क्रोध तो मुक्त होना चाहे तब लोग मानेंगे इनको भगवाद पढ़ाता है पारी चलन सुधरी नहीं वो भी आपको बताओ